आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपने अपने फ़ोन में किसी ब्लूटूथ डिवाइस को कनेक्ट किया है और यहाँ पर उसके बाद आपके फ़ोन में Bluetooth Automatically Disconnect हो जाता है, तो इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करें, आइए जान लेते हैं। तो इसके लिए आप अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करिए। सेटिंग्स ओपन करके नीचे आइए, नीचे आपको मिलेगा ऐप्स, ऐप्स ऑप्शन पे क्लिक करिए, ऊपर मैनेज ऐप्स पे क्लिक करिए और मैनेज ऐप्स पे क्लिक करके ऊपर राइट साइड में तीन डॉट पे क्लिक करिए, शो ऑल ऐप्स पे क्लिक करिए और उसके बाद नीचे आइए। नीचे आपको मिलेगा ब्लूटूथ, इस तरीके से ब्लूटूथ पर आप क्लिक करिए। उसके बाद नीचे फोर्स स्टॉप पे क्लिक करिए, ओके करिए और ऊपर स्टोरेज पे क्लिक करिए, क्लियर डेटा पे क्लिक करिए, क्लियर ऑल डेटा पे क्लिक करिए, ओके करिए। उसके बाद बैक आइए, फिर से बैक आइए और उसके बाद सेटिंग्स में ऊपर सर्च सेटिंग्स पे क्लिक करिए। उसके बाद सर्च करिए रीसेट और रीसेट टाइप करेंगे तो आपके सर्च में ऑप्शन आएगा रीसेट नेटवर्क सेटिंग्स या फिर आएगा reset wifi mobile network and Bluetooth. इस पर आप क्लिक करिए। क्लिक करके नीचे रीसेट सेटिंग्स पे क्लिक करिए। उसके बाद अपने फ़ोन का लॉक डालिए और नीचे ओके पे क्लिक करिए। ये करने से कोई आपका डेटा डिलीट नहीं होगा, बस आपके फ़ोन की वाईफाई, मोबाइल डेटा और ब्लूटूथ की सेटिंग्स रीसेट होगी। तो ओके पे क्लिक करिए और उसके बाद यहाँ पर नेटवर्क सेटिंग्स रीसेट करके बैक आइए और अब अपने फ़ोन को रीस्टार्ट करिए और जो डिवाइस आप कनेक्ट कर रहे हैं उसे चेक करिए, अगर उसमें कम बैटरी है तो आप उसे चार्ज करिए और उसके बाद आपका ब्लूटूथ ऑटोमेटिकली डिस्कनेक्ट नहीं होगा। तो इस तरीके से आप इस प्रॉब्लम को ठीक करें। वीडियो अगर आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।